नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सवी का न्यूद करसा इस यूटूब चल में है आज के इस वीडियो हम देखने वाले हैं नागोर्णो कारबाग छेत्र के बारे में जो एक विवादित छेत्र है आखिर इस टाइम में भी आप देखेंगे तो कांटिनियू जंग चारी है दो देश आमने सामने एक तरफ है आर्मेनिया दुसी तरफ है आजारबाजान देकिन ये दो देश आमने सामने क्यों है और इनके पीछे कारड क्या है इसका इतिहासिक महत्तु के बारे में देखेंगे कि आखिर ये इतिहास में भी युद्ध की वज़े नागोर्णो बाully आयसे बाट कर रहा हूं इस तरफ आप देखेंगे तो इस तरफ आपको देखने को मिलेगा कैस्पियन सागर और इस तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा नागोर्नों कारबाग चेतर यह विवाद की विसे अब यह विवाद का कारण क्यूं बना हुआ है इसके बारे बेशी में चर्चा करेंगे लेकिन थोड़ा साथ इसके आस पास के चेतों की वाड़र बाडि ओगरा हो इन सब बातों को थोड़ा साम देख लेते हैं जब आप आजरबायजान को देखेंगे तो आजरबायजान की सीमा आप देखें एक तो कैस्पियंस ही है नीचे की तरफ इरान है इस तरफ आर्मेनिया पढ़ता है जारजिया रूस है इससे सीमा लगती है और जब बात करेंगे आर्मेनिया की तो आर्मेनिया की बात करेंगे तो इसकी आजार बैजान ही है अब इनके बारे में देखना है कि यह जो यह दोनों देश जो है यह आमने सामने क्यों है इस तरफ मैं बता दूं कि जो यह वाला एरिया है पुरा पहाड़ी एरिया परवती एरिया कॉकेसस माउंटें रेंज है कॉकेसस माउंटें रेंज का एक तो कह सक तो यह वाले हिस्सम जबाएंगे तो आपको पहाडी छेत्र देखने को मिलता है लेकिन उतना पहाडी नहीं है लेकिन पहाडी तो ही मन्दब की उतनी उचाई नहीं है यहाँ पर तो यह वाला छेत्र कह सकते हैं एक्जामपल के तौर पर भारत के किसी छेत्र से तुलना कीज तो आप एक्जाम्पल के तोर पर उत्राखंड का छेत्र ले लीजे या फिर हिमान्चल के वो छेत्र ले लीजे जो थोड़ा सぁम मैदानी छेत्रों में आते हैं लेकिन पहाड़ी हैं बहुत ज़धा बर्फ आपको नहीं मिलेंगी जैसे आपने एक्जाम्पल के तोर पर आप नैनी ताल वगरा ले सकते हैं और इन सब छेत्रों को देखेंगे तो लगबग ये जो नागोर्णो कारवाग का छेत्र ये वाला छेत्र वेसे ही लगबग देखने को हमें मिलता है ये पहली बात तो ये दो देशों के बीच में व हैं अलग-अलग है धार्मिक कारवे में इसको कह सकते हैं लेकिन मुख्य बज़े क्या है उसको समझते हैं मुख्य बज़े क्या रही है तो सबसे पहले में हम आपको लेकर चलेंगे 1918 में जब विस्यूद प्रथम यूश्वीद लड़ा जा रहा था प्रसम यूश्यूद exec लोने के आप देखेंगे तो एक देश हुआ करता दै जिसको ब्रते हैं टाांस काकेशष फेडरेशbn ये जो ये अप छेतर ने वह वाला हिस्सा ये पुरा हिस्सा ये पूरा एक देश वस्यूद गरता था जिसको बोलते थे टांस काकेसष फेडरेशन 1918 में विगठन तो उनकुं से निय अर्मेनिया ओसक्ता नियहां करने ना रिमीर को अर्मेनिया ओसता अर्मेनिया ओस्षाइश नियाक्त sweeb सक्ते थे स्वायत संग तो फ Catalonат के उसे सब वैसे तो यह ठीश के झाल आते थे सबस् ig принцип के सबस्राइभ गाइब यह सबसे अब आगे तो यह मं miens बढ़े पर आक्र ये रुस हैuga और ये सब हैं लेकिन रूस अलग है और सोवियस इसांग का हिस्सा हुआ करता था बाद में सब्सक्राइब और टू के असपास नैंटीवन में तो जब विगटन हो जाता यूएससर का तब सब्सक्राइब का इस नागोर्नो काराबाग का जो छेत्र था को दे दिया गया अजरबायजान को यह वाला छेतर जो आप दे रहें ना यह ना गोर्णो काराबाग छेतर जो था अजरबायजान को दे दिया जए अब बस हैंसे एरिया को यह बस ही से आर्मेनिया और आजयारमायजान की जो कह सकते हैं तो युद्ध की स्थिति थी उसी टाइम से चलती चली आ रही जब से सोवियत संग के 1922-23 के आसपास से कह सकते थे कि थुछा से विवाद का कारण बनता रहा था लेकिन ये दोनों देश को भी आपस में मुख्य रूप से लड़ा नहीं पाये क्योंकि वो दोनों क्या थे सोवियत संग का हिस्सा थे और सोवियत संग में ही उसको पुरा दिया गया था ये छे तरी इनको दिया गया और इनको नहीं दिया गया तो यह उस टाइम यह लड़ नहीं सकते थे लेकिन जैसे समय बीता गया सोवियत संग जो था वो धीरे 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 कमजोर होता चला गय देखेंगे दो нач विदाण सवान विदान सवाने एक प्रस्ताव पारित किया और बोला कि हम आर्मेनिया की तरफ जाना चाहते हैं आर्मेनिया की सब्सक्राइण कि तरफ जाना चाहते हैं तो बस यहीं से विवात का करड़ बन गया आज़ारबैजान को यह लगा कि यहां पर अलगाओ वादी आर्मेनिया अलग जारजी अलग सब देश क्या होते हैं सब अलग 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 देश वेलारूस हो गया यूकरेन हो गया यह सब देश क्या होते हैं सब अलग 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 देश हो जाते हैं बस यहीं पर इस्तिती यह बनती है कि जब नागोर्णो कारभाग छेत्र अपने आप नहीं जब किसी ने इसकी सोतंतर था मानी नहीं तो ये फिर आगे चल करके फिर 1992 में आर्मेनिया और अजर्बाइजान के बीच में युद्ध होने लगा क्योंकि ये जो था आधिकारिक रूप से अजर्बाइजान का ही हिस्सा था और आर्मेनिया इसमें दखल दे रहा था 1994 के बीच में युद्ध की इस्तिती बनती है युद्ध की इस्तिती में बाद ही आती है कि विद्धुविराम की बादा युरूस ने दखल दिया जो जिसके पास है वो ले ले वहीं पर क्या हुआ युद्धुवराम की इस्तिती बन गई जैसे जम्मू कस्मीर में है तो य आर्मेनिया केंडर आता है मतलब कि जूहाँ पे साथ स्ब्सेंट चलाथा Jewel लेकिन वो आधिकारी गुरूप से किसका हिस्टा एव अजयर बैजान का हिस्टा है आधिकारी गुचारी रूप से क्योंकि जब आप अजयर बैजान का मैप देखें अकी यहां की आर्मीना की तर प्रिवार नहीं होगा जिसके घर से कोई न कोई सहीद ना हुआ हो तो यहाँ पर युद्ध की स्थिती बनती है अजरबायजान वर्सेज आर्मेनिया कांटिन लंबे अर्से से ये दोनों देश आमने सामने चले आ रहे हैं हादिया में अभी आप देखेंगे तो कुछ इस रवी वार के टाइम में आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ आर्मेनिया ने बोला कि हमने आजरबायजान ने पहले फाइरिंग की अजरबायजान का खागा कि उन्हों ने किया दोनों की बीच में युद्ध की इस्तिती बन रहा है दोनों के बीच में डिस्प्यूट कांटिनू चलता चला रहा है चुकि यहां की पॉपलेशन इनको पच्छदर है चुकि लेकिन अधिकारी ग्रूप से ही अजरबायजान का हिस्ता है इस वज़े से दोनों के बीच में विवाद का करण बना हुआ है जिसमें पूरा अवस्थ जो है जो अलग अलग धड़ों में नजर आ रहा है जैसे आप देखेंगे तो तकी ईपर नहीं आजारवी घर पोपलेशन रहती और मुछिम कांट्री आजरबाज़ान के सपो consider है यहां पर इयरान की बात की जारी वह भी मद्यस्ता करने की बात कर तो यह वातमान इस्तिती है जो आप देखने को मिल लई है लेकिन जो नगर्णो कारभाग की जो हिस्ट्री थी मैंने आपको बताया कि यह पहले सही यह दोनों की विवाद का काड यही था कि यहां की पॉपलेशन जो थी वो थी इसाई लेकिन यह दे दिया गया मुस्लिम स्थित्र पर देखें घ时间 कोई मानने को तैयार नहीं था времena को अधिकार चेट में ले लिए वर्टमान चिसलाव औरलिया संदे पर कुछ हिसले अजर्बायजान के यह वाले च्छित्र में काफी ज़दा एरिया में फैलाया गया है और यहां पर क्या होती है अजरबायजान और आर्मेनिया की सेना आमने सामने रहती है तो यह था जो नागोर्नो कारबाग के स्थिम उमीद करता हूँ आपको अच्छा लगाओगा वीडियो अच्छा लगाए तो अपने मिस्ट्रों के साथ सेर जरू कीजे उमीद करता हूँ इसमें आपको कई सारी चीजे जानकारी की मिली होगी इससे में आर्मेनिया की जैसे कोई भी सागरी सीमा नहीं है उसी तरीके से अर्मेनिया की भी कोई सागरी सीमा नहीं लेंडलॉप कंट्री है और यह अजर बैजान की लगती है यह कैस्पियन सागर से लगती है रूस है जारजिया इरान है टर्की है इन सब को आप समझे बाउंडी लाइन को समझे यह थोड नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद